खड़े रहके नहीं पड़ते बात समझ में आ गई उन्हें जुखने को तैयार नहीं उठने को तैयार नहीं अरे अकल के अंदो अल्ला के महबूबों का अदब नहीं करोगे तो जन्नत मे रहने वाला जन्नत के बाहर हो गया उसके महबूब की ताजीम ना करने की वज़े से जन्नती बाहर दख्के खारा जो आलरेडी बाहर है उन्हों जाएंगे ताजीम और ये ताजीम जो होती है दिल का तक्वा है जिसका अंदर मुतासिर है जिसका दिल मुताखिय है वो ताजीम करता है और छुकना शिर्क नहीं है जहां छुक गया शिर्क खड़े लेकि छुकरा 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 मच्जित में बोला अज़ाद अल्ला के अलावा कई भी जुकना ए शिर्खे बाहर निकले तो जूता लेने को जुका जुक रहा ढूं रहा क्या है मुलता आप ने मेरा जूता यही रखा था मुला इत्ता जुक गया अब तो अंदर बोल रहा था ना अल्ला के अलावा कई नहीं जुकना तो जूते के लिए कई को जुका भर खड़े खड़े ले पासेबुल है बाहर दे आया सुन ले के आया अल्ला के अलावा कई नहीं जुकना अल्ला के लावा जुके तो शिर्क है, शिर्क है, शिर्क है, सुले का, बीवी आटा कुन रही, छुले के बाद, मुन्ना रो रहा, बच्चा रो रहा, तो इन्हों मियां को देखके बली अजी देखो, मुन्ना रो रहा तरह उठाओ, एक दम याद आ गया, अल्ला के लावा न मैं बीवी निकली तो देखिए जब फुटबल बना रहा अरे क्या है जी ए क्या है बच्चे को उठाओ बोले तो नहीं मौलाना बोले अल्ला के अलावा कही नहीं जुखना बोले अब बैं कैसा जुखके उठाओंगा बोले तेरे और तेरे मौलाना पर बठी बढ़ो बोले कहां जाके आते हैं जी तो मुल्टे चीते सिरा सिके यह पॉसिकल है अब जुखने गराज समझो अल्ला के लिए जुखा तो अबादत है और माबाप के लिए जुखा तो अदब है हर जुखना शिर्ग नहीं है अबादतन जुख गया तो अल्ला के लिए और गौस आदम की बारगा में जुखा तो अदब के लिए खाजा की चौकट पे जुखा तो अदब के लिए यूसर शरीफ साब के पाद जुखा तो अदब के लिए ये ताजीम के लिए छुक रहा है अबादत सिवाए अल्ला के किसी की नहीं मेरे बाद तुम्हारी बाद समझ में आ रही है तो मैं बता दू कि अदब एले सुन्दत वल्जमाद की जान है और खुदा की खसम जितना अदब सुम्मियों में है है ये मैं गौश आदम की अवलाद हूँ गुनागार आलिम हूँ मेरे वाद से तुम्हारा इतना अदब है तो बड़े पिर का अदब किता होगा अल्ला के नभी का अदब किता होगा चावल का एक ही दाना मत के देखते हैं पुरी देख नहीं मत ते किसी का इतराम अब सलाम का मसला बड़ी अच्छी बात बता है अब नहीं पढ़ते हैं यह हम लोग खड़े रहे के नहीं पढ़ते हैं खड़े रहे के नहीं पढ़ते हैं पढ़ते ही तुम खड़े रहे के नमाज में चुके बैट के पढ़ना है खड़े रहे के पढ़ना हराम है अच्छा तुम दुरूद पढ़ते ही नहीं खड़े रहे के बोले नहीं पढ़ते नमाज जनाजा कैसे पढ़ते नमाज जनाजा क्या करते रुकू करता सज़ता करता नहीं खड़े रहे थे अब बता तरीखा नमाजे जनादा का तरीखा बता अब पढ़के फिर क्या पढ़ते बोलो सलाम पढ़े तु बोला नमाज में बैठके पढ़ते तो यहां खड़े रहे के बढ़ा नहीं पढ़ा और यह भी अला की खुदरत देखो नमाज जनादा में अला ने खुरान नहीं पढ़ाया माहभूब का सलाम पढ़ाया का है सूर अला जिन्ड़की बर मौद्रवद सलाम की मुखालिफत करता रहा मच्चित में और छगड़े करता रहा सलाम खड़े रहे के नहीं पढ़ेंगे अल्ला ने कहा लेट जा डोले में खड़े रहे के पढ़वा हूँगा मस्जिद पे तो रोका था अब दम है तो रोक के बता बड़े से बड़ा बद्बूदार भी मर जाए तो खड़े रहे के दुरूद उसलाम नमाद जणादा में पढ़ाया जाता है ये अल्ला की खड़रत है और एक वाद याद रखना है ये सुटसाद्धा लाद मौँबबद का तालुखात का मौँबद ये देको भी रिलेशन अच्छे रहे तो सलाम बननी होता होता अरे उने गली के कोने पे जा रहा नहीं वालेकुम वालेकुम किस को कर रहा रहे सलाम मेरे दोस्त है वाले कहा है वाई उने सुन रहा नहीं नहीं सुनता तालुखात है तो चावरा है पे फुकार के सलाम कर रहा और बिगड़ गए तो सामने से गया तो नहीं कर रहा मौलाना के साथ मैं मौम्मद अली नूरी के साथ एक नावत में गया तो मौलाना मौम्मद अली एक जाएंपुल दे रहा हूं मौलाना मौम्मद अली जाते हैं लोग खड़े हो गए यह आप नां उठा ना उठाना सलाम करा तो ब्ले अधर अब उठे एसका जोगना हो गया गिए जगड़ा ओगा तो क्या हुआ ब़ले जिज दन जे जगड़ा उवा उस दिन्दे सलाम बन हो गया जिस दिन्दे जगड़ा हुआ उस दिन्दे सलाम बन हुआ सलाम बन नहीं नहीं हो सकता जब तक जगड़ा ना हो पहले एक्तिलाफ फिर सलाम बन तो ये जो लो नबी पर सलाम बन करते हैं यही तो इलाम करते हैं कि हमारा जगड़ा हो गया है अरे जगड़ा तुमारा हुआ तुम मन करो हम तो गुलाम मुहमद रसुल्ला है हम तो नभी के गुलाम है हम तो यहां भी सलाम पड़ेंगे और कबर में आता हुआ देखके सलाम पड़ेंगे और हशर में आता हुआ देखके सलाम करेंगे ये हमारी खौम को आदत डाल रही सलाम पढ़ो पढ़ो बहुत पढ़ो जब देखो सलाम हो रहा जब देखो सलाम हो रहा भाई आदत डाल रही यही आदत पढ़ी तो खबर में आए तो पढ़ना और महिशर में आए तो देख तो ही सलातो सलाम अर्ज करना अरे जो जिन्दगी में यहां नहीं पढ़ा वा क्या पढ़ेंगा तो हुमै यौजिम शायर अल्ला वैन्नहा मिं तक्वल खुलूब यौ अल्ला की निशानियों की ताजीम करते है यह उनके दिल का तक्वा है और दिल का तक्वा हासिल होता है ताजीम से अब जब दिल मुत्खी हो जाता है किसी की मुहबत दिल में पैदा हो जाती है तो मुहबत करने वालों को दलील की जरूरत नहीं होती मुहबत करने वालों को दलील की जरूरत नहीं होती हम दलील मांग के जलील नहीं होते दलील वही मांगता है जिसको जलील होना है हम तो बिला दलील बानते है अब ये बात बात गरीबों को अब ये अलग बात है मिला शेरिफ का मेना आरा लोग खिला रहे हैं पिला रहे हैं देगा नहीं मिलते हो उस दिन और ये हराम बोलने वाले पहले रोड में खाके चले आते हैं सुन्या अभी आखा मलके उठते हैं तो बालोबा बारा चौदा देख खाली हो गए अरे कोन है वर तो हो लो उठते हैं हराम भी बोलो बिटा आगे खाके भी जाओ बहुत मज़े की वीरिया नहीं थी उठते हैं खुदा की खुद्रत है और कितना बड़ा बड़ा अल्ला का इसान है बुखारी शरीप की किताब अलिएमान की हदीस है इब्तिदाई सफों में है मेरे काल थे बुखारी शरीप बोले तो पांचवे छड़े सफों में हदीस है अल्ला के रभी से बुखा या रसुल्ला इसलाम क्या है क्या बुखा इसलाम क्या है आखा ने फरमाए आतिमुत दाम खाना खिलाना बहतिरिन इसलाम है क्या बहले है खाना खिलाना बहतिरिन इसलाम है और खुदा की कसम ये बैतिन इन इसलाम तो इधर ही चाहिए और अल्ला ने हमको खिलाने वाली जमात में पैदा किया और हम तो ठूंते हैं बहाना खिलाने को अरे खिलाने के लिए दिल चाहिए कलेजा चाहिए अपने पैसे से खिला के खुश हो ना या ला की तुफिक है हम तो बहारे डुनते खिलाने के बच्चा पेट में आया सत्वासा करके खिलाते बच्चा पैदा होते छटी करके खिलाते छिला करके खिलाते बिस्विल्ला करके खिलाते शादी में मंजों में खिलाते वलीमे में खिलाते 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 ये तो खिला रही मर गया तो फाते जियारत करके खिलाते दसवा करके खिलाते चालीसवा करके खिलाते बरसी करके खिलाते अब ये खाने खतम हो गए तो खाजा की छटी करके खिलाते गौस की गैरवी करके खिलाते रसुल के भर्वी करके खिलते इमाम जाफर सादिक के कुण्ड़े करके खिलते बस खिलते क्यों कि अल्ला ने पूर ने.? अल्ला के रसुलने फरमाया खाना खिलाना भैतरे लिसलाम है और खुदा की गख़जम भैतरे लिसलाम तो इदर ही है और पड़ोस में इन्हों है ना आया तो खिलाते ना गया तो खिलाते अरे जिसके घर पे कोई हाथ नहीं दोता उस घर पे खुदा की लानत होती है और गरीब से गरीब रक्षे वाला भी हो तो बगारा खाना कवार की फली की बना कर अपने आखा का मिलाद करता है एक बार एक बार मैं मदरास में तक्रिक कर रहा था पीच में आगए एक बात खिलाने की तो एक सलफी था कोई छिट्टी लिखा बोले मौलाना एले दिस बोला मौलाना बहुत ग्यारवी के बारवी के खाने खिलाए छिट्टी के खाने खिलाए अल्ला के नाम पे खिलाओ अल्ला के नाम पे खिलाओ तो मैं बोला मैं रोका आप खिलाओ बढ़े लोग नहीं मिले तेक बच्छे कुला या पाक आए रहे तो बाब Hazard कुगे अच्छा चल मीरे साथ बच्छा बच्छा कस कहा अल्ला गे नाम पे खाना खा अल्ला गे नाम पे मेरे घर पे खाना खा तो बच्छा निच्चे से ऊपर तक डिक़् बटूँना मेरे कूआ ल्ला की नाम पे खिलाता तेरे जैसे 36 को मैं किलाता हो बातें बड़ी बड़ी करते हैं अल्ला के नाम बेगिलाओ दम है तो पकाओ और बुलाओ और दावद दो लोग खाने को आते हैं या जूते खांके आते अल्लाओ खुद चाता है उसके महभूबों का नाम होता रहे वबई यौज़िम शायर ल्लाओ फइन्नहा मिं तक्वन खुलूब जो अल्लाओ की निशानियों की ताजीम अब ये बात चलीना कि ताजीम और महब्बत के लिए दलील की जरूरत नहीं है अब ये बार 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 पुछते हैं खुरान में का हैं खुरान में का हैं अब सुनिया पड़े परेशान हैं एक बात बता जबता हुँ अइडिन्टिफिकेशन अलामतें जो हैं मजब नहीं होती हैं कुछ पैचान होती हैं तुमारी हमारे बुद्रूगों का सद्खा है कि सुन्नत और जमात की एक पैचान बना दी है क्या पैचान बनाएं फसला नजर में मकान हैं जर्ट पे जंड़ा है बड़े पीर का जंड़ा है ना फरद है ना वाजिब है मगर चड़ाते गई कुए हैं पैचान है बाहर से आज भी देखके समझ जाता है कि इस घर में घौस का वफादार रहता है घौस ए आदम का गुलाम रहता है इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है अब ये पड़ोस में आके इने भी रह गया पीछ में जंड़ा इधर उने इधर उने अब जंड़े को देखके आप पैचाने जा रहें नई चड़ा के इने पैचाने जा रहें पड़ोस वाले आके पूछे बादुवाला कोने वही देखें नहीं है रहो जड़ा नहीं है अच्छा आगया यहां पर अब इने क्या कर रहा है आके जड़ा के कुछ चड़ा रही है जड़ा के कुछ चड़ा रही है असल में हम चड़ा के पैचाने जा रही है नहीं चड़ा के पैचाना जा रहा जन्दा ना फर्द है ना वाजिब है हमारी अपरी पैचान है ये गन्फ्यूस कर रहे हैं तुम्हारे को ये हमारी अखीदत है क्या है खौस आदम का जन्दा हमारा अखीदा नहीं है खुलो अखीदा नहीं है अखीदत है मुहब्बत है मुहब्बत है चड़ा रही नहीं है मत चड़ा ना फरद है ना बाजी बैए मजजीद में गए मौज़न ने का शदूनना मुहमद रर्रसुल्ला अंगोटे चुम लिए अब बादों इन्हें पूछ ला क्या करें क्या करें यहुब्ला अंगोटे चुमा खुरान में कईनी है हदीश पे भी कईनी है पुरा खुरान पड़े कईनी है आप बताओ ना खुरान में अब ये बच्चा कह चाधे बताइंगा दूसरे उका जुम्ए के दिन पहुंचे जैसे ही मौज़न आशाद अन्ह मौम्मद रसुल्ला बोले तो इनों हाथ उठाते उठाते उसको देखके छोड़ दी कहां फिर लग जाता की कहां भैस करो अब इनको मालूम नहीं अब उन्हें बोलना खुरान अरे डिटेल में जाते काई को अगर तुमसे पुझे के अंगोठे काई कुछ चुम रही मज़िद में सो मुसलिए 99 चुमे एक नहीं चुमा तो बच्चा बोलता आगा दे आगा दे कौन है 24 नंबर बच्चे जब पुझे बेटे कैसा पैचाने तो बले अंगोठे नहीं चुमा न तो अंगोठे चुमना ये फरज वाजिब रही है हमारी पैचाने हम चुम के पैचाने जा रही ये नही चुम के पैचाने जा रही अगर कोई जमात वाला पूचा अंगोठे काई कुछ चुम रही तो बलट के बोलना तुम नहीं चुम रही इसलिए हम चूम रहाएँ वो क्या बाद है भले ल hacks चूमना येरी पैचाने और चूमना एज़ूरी पैचाने अलामत है अगर खत्म कर दो तो पैचाने कैसे जーフे अपे सिक को कैसा पैचान दे आप बोरे की दुकान बा गे तो टोपी देख के पैचान दे ना बोरे की हर कौम अपनी अलामतों से पैशानी जाती है तो सुन्द अल्जमात खौश के छंडे से पैशाने जाते हैं अरे रिस्वालत यारुल्लाँ वमैं याजिम शायर अल्लाँ फैन्नहा मिं तक्वल कुलो अब एक्तितामी बात पर वहा जाओं अल्लाँ तुम्हारे होसले को सलामत रखे मैं तो समझे लिए रहा था कि मैं तक्रीर कर सकूँ मैं अब याज से पांच दिन पहले मैं कश्वीर में था इतनी सर्दी लेके आया मैं कि रात रात बर मैं खासते में गुदर रही है अंटिबेटिक द्वाएं खाके आया मैं और यह कराता है कि वह अल्लाँ वास कराते है मेरे से तो मैं मैं वास करने के कंडिशन में नहीं हूँ लेकि यह आखा का जिकर है और मेरे आखा फर्माते है मेरी मुहबत का भी रसुआ नहीं करती है तो ये हुदूर का जिक्रे बाग है कि बगर खांजी भी में तक्रिक कर रहा हूं अब जाने के बाशिरू हो जाती है अब एक तामी बात पर सुरिए ये बात बात पर दलील पूछते ये कहा हैं वो कहा हैं फातिया दिलाना कहा है फातिया दिलाना कहा है काप पलेट के पुछना नहीं दिलाना कहा है वसूल की बात बता हूं खुरार पाक में अल्ला ताला ने हराम का जिकर किया क्या क्या हराम है और से सुन लो मसला बता रहो चौराए पे सवाल, चौराए पे जबाब हादी प्याली पे सवाल कर रहा, पूरी प्याली पी के जवाब दे तो अब तुम से पूछ रहा ये कहा है, वो कहा है, खुराण में कहा है, खुराण में कहा है, हदीश में कहा है जायज के लिए दलील की जरूरत नहीं है बोलो जायज की जरूरत नहीं है खुरान पाक में अल्ला ने जो वसूल बताए जो चीज तुपको नुखसान पहुचा थी अल्ला ने जिकर किया हराम का जिकर है खुरान में हरम اللہМALLAHULMYTTAWULDMAHULاحMALKHINZIT اللہ نے حرام کر دیا مردار کو ا requirement حرام کر دیا صور کے گوشت کو اللہ نے حرام کر دیا خون کو मboys رم LINAT کے ساتھ मा के साथ निका हरां है भेन के साथ निका हरां है سकी خالा के साथ निका हरां है ढादी के साथ निका हरां है नानी के साथ आईसी बेटी के साथ नवासी के साथ हराम के लिस्थे खुरान में आई अब इन मौलाना से पूछो सलफियों से बावा की चचेरी भाइं से शादी करना तो जाएज है खुरान में बता अमा की फुपेरी भाइं से शादी करना तो बोला जायज है खुरान में बता लटक के आदों नहीं बता सकता अरे भाई तुम खुरान में बताना तुम बोला जायज है तो खुरान में होना तब ये निश्टा जायज है तो खुरान में क्यों नहीं बताता तो बोलेगा देखो भाई, ये लिस्ट है जिन से निकाह नहीं हो सकता कि खुरान में ये लिस्ट है, इसके अलावा हर एक से निकाह हो सकता हर एक से जायज है, तो क्या पता चला, खुरान में जो चीज मना है पौर तुमको और फौर एक्जैम्पल तुमको बता दू डाक्टर साहब के पास गए डामेंटिक्स पेशन्ट है डाक्टर साहब तुम्हारे को बोले अरे शक्कर बूर बढ़ गई ना जी जो डगता वो दाद में आ अच्छा बूर बढ़ गई अब परेश करो गड़े की तरगारी मत खाओ